नमस्कार, Today Bihar News और टुडे हिंदुस्तान के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर इस वक्त आप मुझे देख रहे हैं। मेरा नाम है प्रकाश सिंह। बात बिहार में पूर्णिया के Rupauli विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव की करेंगे। इस उपचुनाव में Tejashwi Yadav और नीतीश कुमार के बीच महामुकाबले में कौन मजबूत दिख रहा है, आज इसकी बात करेंगे, क्योंकि अब तारीख नजदीक आ गई है और बिहार में विधानसभा का उपचुनाव होने का मतलब यह है कि बिहार में या तो आने वाले साल 2025 के चुनाव में नीतीश कुमार फिर से किंग बनेंगे या फिर तेजस्वी सत्ता में इस बार 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव में दमदार एंट्री करेंगे। जनता का मिजाज कैसा है, मूड कैसा है, ये तो तय हो जाएगा जब Rupauli विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव के नतीजे आ जाएंगे। 10 जुलाई को वोटिंग होनी है और पहले उम्मीदवारों की बात कर लेते हैं। यहां से जनता दल यूनाइटेड के कलाधर प्रसाद मंडल उम्मीदवार हैं। दूसरी ओर राष्ट्रीय जनता दल से उम्मीदवार बीमा भारती हैं। लेकिन ये लड़ाई आमने सामने का ही नहीं है, ये लड़ाई जेडीयू बनाम आरजेडी के बीच का ही नहीं है, ये उपचुनाव है और इस उपचुनाव में भी मुकाबला त्रिकोणीय है। निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं पूर्व विधायक शंकर सिंह, वहीं लोक जनशक्ति पार्टी वाले शंकर सिंह, और शंकर सिंह चुनावी मैदान में उतर गए हैं। तो वो तेजस्वी का खेल बिगाड़ेंगे या फिर ये खेल नीतीश कुमार का बिगाड़ देंगे या जीत की झोली अपने पास रख लेंगे। यहां आरजेडी रनर बनेगी या विनर? यहां कलाधर मंडल जेडीयू के उम्मीदवार हैं। यह सीट इस बार जेडीयू जीतेगी या फिर एक लंबे समय के बाद, लंबे समय के बाद यहां पर राष्ट्रीय जनता दल का लालटेन जलेगा। यह उपचुनाव है और यह उपचुनाव महागठबंधन और एनडीए गठबंधन के लिए लिटमस टेस्ट है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस मुकाबले को कौन रोचक बना रहा है? एक तो नीतीश कुमार हैं और नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू ने यहां लगातार जीतें हासिल की है। बीमा भारती जो जनता दल यूनाइटेड छोड़कर लोकसभा का चुनाव लड़ने राष्ट्रीय जनता दल में आ गई, जो सिटिंग एमएलए थी और विधायकी छोड़ने के बाद जो है ये सीट खाली और यहाँ उपचुनाव हो रहा है। तो बीमा भारती इस बार लालटेन थाम कर आई है, तो लालटेन का रोशनी अब बढ़ेगा क्या? आपको ये जानना जरूरी है दोस्तों कि वर्ष 2000 में बीमा भारती निर्दलीय चुनाव जीती थी और लगातार उसके बाद एक चुनाव में अगर देखी जाए तो शंकर सिंह ने जीत हासिल की और ठीक उसके बाद ही चुनाव हुए, फिर से बीमा भारती जीत गई। तो बीमा भारती ने 2020 तक के चुनाव में लगातार जीत पर जीत, जीत पर जीत, जीत पर जीत दर्ज किया है। लेकिन इस बार बीमा भारती चुनाव लड़ रही हैं राष्ट्रीय जनता दल के टिकट पर। एक और नीतीश कुमार का सुशासन, एक और नीतीश कुमार का ए टू जेड पॉलिसी, एक और नीतीश कुमार का चेहरा, दूसरी ओर Tejashwi Yadav का तेज रफ्तार वाला काम, पढ़ाई, कमाई, दवाई, सिंचाई, सुनवाई और कार्रवाई वाली सरकार, 10 लाख सरकारी नौकरी का मुद्दा। और तेजस्वी आने वाले साल में जब चुनावी मैदान में उतरेंगे तो वो Rupauli की सीट जीतकर ये दिखाना चाहते हैं कि अब जनता ने मूड बना लिया है भाई बिहार में कि बिहार में जीत तो महागठबंधन की ही होगी। लेकिन एक दिलचस्प बात यह है Rupauli में दोस्तों कि यहां वही जीतेगा, यहां वही जीतेगा जिसका साथ Pappu Yadav देंगे। Pappu Yadav पूर्णिया के एमपी हैं, Pappu Yadav पूर्णिया के बेटे हैं और Pappu Yadav निर्दलीय चुनाव जीते हैं। Pappu Yadav लालू प्रसाद के करीबी रहे हैं। Pappu Yadav Tejashwi Yadav को छोटा भाई मानते हैं। Pappu Yadav नीतीश कुमार में समाजवाद का चेहरा देखते हैं। Pappu Yadav नरेंद्र मोदी पर हमला बोलते हैं। और निर्दलीय शंकर सिंह को तो उम्मीद था भाई कि Pappu Yadav का समर्थन मिल जाएगा, वही वाला चुनाव चिन्ह मिला है जो Pappu Yadav निर्दलीय लेकर जीत गए, कैंची छाप। संशय भी बनी कि भाई Pappu Yadav ने तो समर्थन कर दिया शंकर सिंह को, लेकिन रुकिए, ठहरिए, सोचिए, समझिए, Pappu Yadav समर्थन में खड़े हो गए हैं Tejashwi Yadav के लिए। जी हां, Tejashwi Yadav के लिए Pappu Yadav समर्थन कर रहे हैं और Pappu Yadav आरजेडी का लालटेन जलाएंगे इस बार Rupauli में।
अरे नीतीश कुमार का सुशासन वाला राग अब Rupauli में नजर नहीं आने वाला है, लेकिन Pappu Yadav की दमदार वापसी, Pappu Yadav का ये विचार कि भाई सरकार बनानी है महागठबंधन की, इंडियन इंडिया अलायंस की, तो Indian National Developmental Inclusive Alliance के उम्मीदवार को समर्थन देकर जिताना होगा। दिलचस्प यह है कि Pappu Yadav को हराने के लिए Tejashwi Yadav ने कैंपेनिंग की, Pappu Yadav को हराने के लिए Tejashwi Yadav ने ताबड़तोड़ चुनावी रैलियां की, Pappu Yadav को हराने के लिए Tejashwi Yadav पूर्णिया जाकर बैठ गए और फिर भी Pappu Yadav हारे नहीं। लोकतंत्र में जनता ने जवाब दिया वोट से और यहां पर लालू यादव का लालटेन तीसरे नंबर पर चला गया। सत्ताईस हजार वोट आरजेडी के उम्मीदवार को मिले, तेईस हजार वोट से Pappu Yadav की जीत हुई। लेकिन एक तो बात जरूर है दोस्तों, एक तो बात जरूर है कि Pappu Yadav ने जीत हासिल की है और Pappu Yadav जब विपक्ष इंडिया अलायंस में अपने आप को देख रहे हैं तो Pappu Yadav का समर्थन खुला बीमा भारती की ओर चला गया है। यह मैं खबर आज आपको बता रहा हूं, कंफर्म खबर है, Pappu Yadav ने बीमा भारती का समर्थन किया है और उस बीमा भारती का, जिस बीमा भारती के लिए Tejashwi Yadav ने पूर्णिया आकर कहा कि अरे Pappu Yadav चुनाव जीतने के लिए नहीं लड़ते हैं, हम लोगों को हरवाने के लिए लड़ते हैं, ये भाजपा के बी टीम है। और Pappu Yadav ने दिल खोल कर कहा जब मौका आया Tejashwi Yadav के पास कि भाई मदद चाहिए, जरूरत है आपकी, अब आ जाइए ना महागठबंधन के साथ, तो Pappu Yadav ने दिल खोल कर कहा कि चलो तुम्हारे साथ हैं। तो अब राजनीतिक तौर पर समझिए इस खेल को। Rupauli विधानसभा सीट, यहां पर भी Pappu Yadav ने बाजी मारी, बाजी मारी और Pappu Yadav विजय पताका लहरा चुके हैं लोकसभा चुनाव में, सिटिंग एमपी हैं और Pappu Yadav वो नेता हैं, वो नेता हैं Pappu Yadav जो किसी से डरते नहीं है, किसी के आगे झुकते नहीं है, लड़ने वाले नेताओं में हैं। और Pappu Yadav का सीधा कनेक्शन जनता से, सीधा कनेक्शन। आप Rupauli के इलाकों की बात कीजिए, यहां स्थिति काफी मजबूत हो गई है। शंकर सिंह जो है वो JDU की मुसीबत बढ़ाते नजर आ रहे हैं। शंकर सिंह के चुनावी मैदान में उतर जाने से जनता दल यूनाइटेड की स्थिति खराब हो गई है और Pappu Yadav के समर्थन से राष्ट्रीय जनता दल मजबूत स्थिति में है। Rupauli के उपचुनाव में तेजस्वी का लालटेन जलने वाला है इस बार लंबे समय के बाद Rupauli विधानसभा सीट पर। अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में छोड़े जाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।